हलो गाइज, वेलकम बेक टो मैं चैनल होप वेल और आज मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ लाइफ चंदरग्रहन जो चंदरग्रहन देखना पसंद करता है वो इस वीडियो को जरूर दे सकते हैं और जो असुब मानते हैं चंदरग्रहन को वो ना देखे कोई दिकत नहीं है, scientifically यह एक प्रक्रिया, सुंदर प्रक्रिया है जो कि इस तरह होता है कि एक ही कतार में एक ही लाइन पर चांद, सूरज और प्रित्थिवी आ जाता है और प्रित्थिवी जो है चांद और सूरज के बीच में आ जाने के कारण चांद ढग जाता है और उसकी जो रौस्नी है वो दिखाई नहीं देती, इसी प्रक्रिया के कारण चंद्र ग्रहन होता है तो यह एक सुंदर प्रक्रिया जो हम लोग देख पा रहे हैं, मेरे मोबाइल के स्कीन के लाला प्लुक देख पा रहे हैं मैंने यह मोबाइल से सुट किया है अब लोग के लिए तो जो देख नहीं पाए यह वीडियो बाद में भी देख सकते हैं क्या खुबसूरत नजरा है इस नजरे को देखिए अभी ग्रहन खतम होने में ज्यादा वख नहीं है मैंने स्टार्टिंग से नहीं किया यह आधा हो गया है तब से मैंने किया है क्योंकि यह बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा तो तेरा आप लोग देखना पसंद नहीं करेंगे तो अभी यह खतम होने वाला है दिरे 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 खतम होने लगा है यह अभी देखिए चंद दिरे दिरे ग्रहन उसको छोड़ने लगा है आप लोग को आखी तक दिखाऊंगा यह ग्रहन जब छोड़ जाएगा तो देखते रहिए वीडियो आप और एक खुब्सुरत नजारा लेते रहिए धर्म के अनुसार चंद्रगहन को असुब मना जाता है इसलिए रुपिया जो देखना पसंद नहीं करते यह वीडियो मत देखे देखे अभी ग्रहन छुट चुका है और चांद कितना खुब्सुरत दिखाई दे रहा है इसकी रौसनी देखिए मैं जूम कर रहा हूं देखिए आप लोग हफी सुन्दर दिखाई दे रहा है सच में बहुत ही सुन्दर दिखाई दे रहा है तो गाइस यह वीडियो कैसा आप लोग कमेंट कीज़ेगा और आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्क्रैब करने दिजिए वीडियो पर लाइक कर दिजीए और बैल आइकन को में अईसा बनाते रहूंगा और आप लोग और लो को ब्लो आइकन प्रेस कर दिजहे ता कि आप विजयो का अंतर दी निक